Good morning everyone, welcome to CICA online classes. Chapter कर रहे थे हम लोग THERITICAL DISTRIBUTION। THERITICAL DISTRIBUTION में मैंने आपको समझाया था कि दो तरीके की सीरीज होती हैं, एक होती है डिस्क्रीट और दूसरी होती है कंटिन्यूस सीरीज। डिस्क्रीट सीरीज जिसमें वेरिएबल फिक्स होते हैं, दैट मीन्स इंटीजर होंगे। एक्स की वैल्यू क्या थी उसमें, 0 1 2 3 up to N. Discrete series के दो डिस्ट्रीब्यूशन हैं, बाइनोमियल और पॉइजन, जो हम ऑलरेडी रीड कर चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे कंटिन्यूस सीरीज का distribution, that is normal distribution. Normal distribution को हम लोग बोलते हैं गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन या फिर सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन। ये डिस्ट्रीब्यूशन हमारा क्या होता है, हमेशा सिमेट्रिक। बाइनोमियल में हमने पढ़ा था कि if P and Q both are equal to point five then it can be symmetric distribution. मतलब ये जरूरी नहीं है कि वो हमेशा सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन हो। केवल कब सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होगा, जब पी और क्यू दोनों क्या होंगे, point five, point five. But normal distribution क्या होता है, हमेशा ही सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है। सबसे पहले लेंगे इसमें प्रोबेबिलिटी का formula, P X is equal to one upon standard deviation root of two pi E की power x minus x bar का whole square upon two standard deviation का स्क्वायर। ठीक है, ये इसका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है। अब ये देखने पे लग रहा होगा अप्लाई कैसे करेंगे, बट एक्चुअली इसको अप्लाई नहीं करना होता क्वेश्चन में, क्वेश्चंस दूसरे फॉर्मूले से होंगे। इसको केवल आपको, अ, अलग टाइप के क्वेश्चंस आएँगे, वहाँ पर आपको कंपैरिजन करके फाइंड करना है। वन मोर थिंग, अ, जब क्वेश्चंस आते हैं एग्जामिनेशन में तो कई बार मीन को म्यू से शो कर देते हैं, that is the same meaning. ठीक है, मीन या म्यू दोनों को, या इसकी एक और वैल्यू होती है दैट इज ई, इसको इन ई एक्स, इन सबका ही मीनिंग क्या होता है, मीन होता है। तो नॉर्मली हम एक ही नोटेशन काम में लेते हैं एक्स बार, लेकिन अगर आपको कहीं पे म्यू दिख जाए या आपको कहीं पर एक्सपेक्टेड वैल्यू ई एक्स दिख जाए, वो सारे मतलब क्या है, मीन है। ठीक है, तो ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला है इसमें, इसको नोट कर लीजिए, अभी क्वेश्चंस काम करेंगे तब समझेंगे इसको। फॉर्मूला क्या है, one upon standard deviation root of two pi E की पावर माइनस में एक्स माइनस एक्स बार का whole square upon two standard deviation का स्क्वायर। इसमें एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ के बीच में लाई करेगी, minus infinite to infinite any real number, क्योंकि ये कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन है दैट्स वाई इसमें जो एक्स की वैल्यू है वो कोई भी नंबर हो सकती है, any real number, minus infinity to plus infinity.
अब बात करते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की, क्योंकि मोस्टली जो क्वेश्चंस बनेंगे वो कैरेक्टरिस्टिक्स पे बनेंगे। सबसे पहले इसका डायग्राम देखेंगे आप। अगर हम बात करें नॉर्मल DISTRIBUTION की, तो नॉर्मल DISTRIBUTION का कर्व कैसे बनेगा? हमेशा ऐसा बनेगा, ठीक है। तो इस कर्व की क्या-क्या क्वालिटीज होती हैं वो हम पीछे देखते हैं एक बार। सबसे पहला एक बार कर्व में दोबारा से शो कर देती हूँ। इसका शेप होता है this one. Normal curve is bell shaped curve. Shape क्या होती है इसकी? बेल शेप, ठीक है। शेप के बेल मतलब घंटी जो होती है उस टाइप की शेप है इसकी। Total area under the curve is 1 और 100%। आप अगर एरिया की बात कर रहे हैं तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एरिया हम काउंट करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं या तो 100% या फिर, अ, यू कैन से 1। तो यहाँ से लेके यहाँ तक के एरिया को हम लोग क्या बोलेंगे, या तो ये 1 मानेंगे या 100% मानेंगे। क्वेश्चन करते समय अभी इसको काम में लेंगे हम। It is a bi parametric DISTRIBUTION with the parameters mean and standard deviation का स्क्वायर या वेरिएंस, ठीक है। बाई पैरामेट्रिक DISTRIBUTION हमने पहला पढ़ा था बाइनोमियल। बाइनोमियल भी बाई पैरामेट्रिक DISTRIBUTION था, लेकिन वो डिस्क्रीट सीरीज का DISTRIBUTION था। उसके पैरामीटर्स क्या थे हमारे पास? एन और पी। सेकंड हमने पढ़ा था पॉइजन, वो डिस्क्रीट सीरीज का DISTRIBUTION था लेकिन यूनि पैरामेट्रिक था, उसमें एक ही पैरामीटर था एम। ये हमारा बाई पैरामेट्रिक DISTRIBUTION है, लेकिन इसके पैरामीटर्स, सॉरी, ये कौन सा सीरीज का DISTRIBUTION है? कंटिन्यूस सीरीज का। और इसके अ, पैरामीटर्स क्या क्या हैं? मीन और वेरिएंस। तो एग्जामिनेशन में कई बार तो यही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, which of the following is a bi parametric DISTRIBUTION series. तो आपको देखना होगा डिस्क्रीट पूछा है या कंटिन्यूस पूछा है। डिस्क्रीट पूछे तो कौन सा लगेगा? बाइनोमियल। कंटिन्यूस पूछे तो कौन सा लगेगा? बाई, बाई पैरामेट्रिक में नॉर्मल DISTRIBUTION, ठीक है। तो हमें पता है हम कैसे शो करते हैं, एक्स फॉलो कर रहा है नॉर्मल DISTRIBUTION को विद द पैरामीटर्स। तो इसके पैरामीटर्स क्या होंगे? Let suppose 5 and 36। तो इसके पैरामीटर्स मीन कितना है? 5 और वेरिएंस कितना है? 36। वेरिएंस 36 है तो स्टैंडर्ड डेविएशन कितना हो जाएगा? 6। तो इसको शो करने का तरीका, shape of the curve depend on parameters. Shape आप बोलेंगे मैम अभी आपने बोला बेल शेप होती है, यस बेल शेप होती है, लेकिन बेल शेप में भी बेल बहुत सारे तरीके की बन सकती है। It is also a bell, ये भी बेल है, है ना। तो इसकी जो, अ, इसकी विड्थ है और जो इसकी हाइट है वो इसके पैरामीटर्स पे डिपेंड करती है। बेल शेप होगा लेकिन बेल अलग-अलग तरीके की बन सकती हैं। तो इसके जो शेप है यानी कि हाइट और विड्थ वो किस पे डिपेंड करती है? On its parameter. एग्जामिनेशन के क्वेश्चन से सारे ठीक है, सारे क्वेश्चंस जो एक एक लाइन में बोल रही हूँ स्टार्टिंग से सभी के सभी एग्जामिनेशन में पूछे हुए हैं। पहला, नॉर्मल कर्व कौन सी शेप का होता है? Bell shape. Second, total area कितना होता है? 1 या 100%। Third, it is a biparametric distribution with the parameters mean and variance. Fourth, parameters पे डिपेंड करती है इसकी shape. Shape of the, shape of the curve depends on the parameter. Fifth, it is unimodal series, only one mode. Discrete series में जो दोनों DISTRIBUTION थे, यानी कि बाइनोमियल और पॉइसन, हमने वहाँ पर देखा था कि वहाँ पर it, they can be unimodal और bimodal series depend on n plus one into P और एन पी। हमने चेक किया था कि वो इंटीजर है या डेसिमल है, उसके अकॉर्डिंग मोड निकलेंगे। लेकिन वहाँ पर एक मोड भी पॉसिबल था, दो मोड भी पॉसिबल थे। इस सीरीज में नॉर्मल DISTRIBUTION में केवल एक मोड होगा। It is unimodal series always, इसमें दो मोड के चांसेस नहीं होंगे। इस DISTRIBUTION में मीन मीडियन मोड तीनों इक्वल होते हैं, मीन मीडियन मोड तीनों इक्वल होते हैं। रिमेंबर दिस, क्योंकि आपको चैप्टर 1 जब मैंने स्टार्टिंग में पढ़ाया था, चैप्टर 1 मैंने वहाँ पर आपको मीन मीडियन मोड के बीच में एक रिलेशन बताया था कि mean minus mode is equal to 3 times of mean minus median, asymmetric DISTRIBUTION के लिए। ठीक है, हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था वहाँ पर, mean minus mode is equal to 3 times of mean minus median या mode is equal to 3 median minus 2 mean. वो कब पढ़ा, कब अप्लाई करना है? जब DISTRIBUTION क्या है? असिमेट्रिक। लेकिन अगर नॉर्मल DISTRIBUTION आ रहा है क्वेश्चन में, वर्ड लिख दिया normal, normal DISTRIBUTION, symmetric DISTRIBUTION, then definitely mean median mode क्या होंगे? तीनों बराबर होंगे। इसीलिए आपने देखा कि मैंने इसमें बोला एक ही मोड होगा, बिकॉज मीन हमेशा सीरीज में एक होता है, मीडियन सीरीज में एक होता है, इसीलिए सीरीज में मोड भी क्या होगा? एक ही होगा। और वो किसके बराबर होगा या किसके, किस पे डिपेंड करेगा? मीन पर। जो मीन की वैल्यू होगी वही क्या होगी आपके पास? मोड की वैल्यू। ठीक है, अब इसमें कुछ फॉर्मूले, नॉर्मल DISTRIBUTION में कुछ फॉर्मूले होते हैं जो आपको लर्न करने हैं, कुछ रिलेशंस, वही रिलेशंस जो हम लोगों ने स्टैंडर्ड डेविएशन या डिस्पर्सन वाले चैप्टर्स में जो टर्म्स पढ़ी थी उनके बीच में यहाँ पर रिलेशन दिया हुआ है। ठीक है, तो देखेंगे आप सबसे पहले Q one, what is Q one? Quartile, first quartile, that is equal to mean minus point six seven four five of standard deviation. तो आपको ये लर्न करना है क्यू वन की वैल्यू एंड क्यू थ्री की value. Q three is equal to mean plus point six seven four five of standard deviation. एक और चीज याद रखनी है, क्यू थ्री हमेशा बड़ा होगा as compare to Q one, that's why Q three में मैंने क्या कर रखा है, प्लस कर रखा है और क्यू वन में माइनस। याद करना क्यू थ्री में एक्स बार प्लस लेंगे, क्यू वन में लेंगे एक्स बार माइनस। अब आप इनको यूज करके अगर हमारे क्वेश्चन में सपोज करिए आपको Q1 और Q3 की वैल्यू गिवन है, तो आप क्या-क्या निकाल सकते हैं? आप निकाल सकते हैं मीन और standard deviation using this equation. और अगर आपके पास मीन निकल के आ गया तो आपसे मीडियन या मोड कुछ भी पूछे, तीनों बराबर होंगे। इसी तरीके से अगर आपके पास स्टैंडर्ड डेविएशन निकल के आ गया तो एक रिलेशन और पढ़ा था हम लोगों ने वहाँ चैप्टर में, four S D, five M D, six Q D. तो अगर आपके पास एस डी निकल के आ गया standard deviation, you can very very easily find M D और क्यू डी। इसका मतलब इसमें कोई भी दो वैल्यूज आपको दे दें, क्यू वन क्यू थ्री दे दें, मीन या स्टैंडर्ड डेविएशन कुछ भी आपको दे दें, बहुत छोटी छोटी सी वैल्यूज होंगी, आप समझना सब चीजें रिलेटेड हैं। अगर आपने कहीं से भी मीन की वैल्यू निकाल ली तो you can easily find median और मोड, क्योंकि सब इक्वल है। अगर आपने एस डी निकाल या फिर आपने क्यू वन और क्यू थ्री को यूज करके क्वार्टाइल डेविएशन निकाल लिया, Q three minus Q one upon two, Q D निकाल लिया, तो आप क्यू डी से एम डी एस डी कुछ भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर सारे फॉर्मूले आपस में इंटर रिलेटेड हैं, बहुत इजीली केवल दो चीज़ें आपको फाइंड, दो चीज़ें आपको गिवन होंगी, उससे आप पूरा चैप्टर सेंट्रल टेंडेंसी और डिस्पर्सन के जो मेजरमेंट थे वो फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, it is a symmetric distribution, that's why skewness is zero. हमने ऑलरेडी बोल दिया है कि DISTRIBUTION हमारा क्या है, सिमेट्रिक DISTRIBUTION। और अगर सिमेट्रिक DISTRIBUTION है तो उस केस में स्क्यूनेस, स्क्यूनेस अभी एक्चुअली आपके नहीं है सिलेबस में, बट अगर आप बीकॉम या आगे की स्टडीज करते हैं तो वहाँ पर आप पढ़ेंगे वर्ड एक स्क्यूनेस। स्क्यूनेस मतलब होता है झुकाव होना किसी तरफ। तो आपको दिख रहा है कि बेल शेप है इसलिए कर्व जो है किसी भी तरफ झुका हुआ नहीं है, तो हम क्या बोलते हैं, स्क्यूनेस इज जीरो। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में आप लर्न करेंगे क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है।